बहुत समय पहले की बात है एक राजा को उपहार में किसी ने बाज के दो बच्चे भेंट किये वे बड़ी ही अच्छी नसल के थे और राजा ने कभी इस से पहले इतने श्रामदार बाज नहीं देखे थे राजा ने उनकी देखवाल के लिए एक अनुभवी आदमी को राजा ने देखा कि दोनो बाज काफी बड़े हो चुके थे और अब पहले से भी शांदार लग रहे थे राजा ने बाजों की देखवाल कर रहे आदमी से कहा मैं इनकी उड़ान देखना चाहता हूँ तुम इने उड़ने का इशारा करो आदमी ने ऐसा ही किया इशारा मि देख राजा को कुछ अजीब लगा, क्या बात है, जहां एक बाच इतनी अच्छी उड़ान भर रहा है, वहीं ये दूसरा बाच उड़ना ही नहीं चाह रहा, राजा ने सवाल किया, जी हुजूर, इस बाच के साथ सुरू से यही समस्या है, वो इस डाल को छोड़ता ही नही राजा को दोनों ही बाच प्रिय थे, और वो दूसरे बाच को भी उसी तरह उड़ना देखना चाहते थे, अगले दिन पूरे राज्य में एलान कर दिया गया, जो व्यक्ति इस बाच को उच्छा उड़ाने में काम्याब होगा, उसे धेरों इनाम दिया जाएगा, फिर क्य राजा ने देखा कि दोनों बाच आस्मान में उड़ रहे हैं, उन्हें अपनी आखों पर यकीन नहीं हुआ, और उन्होंने तुरंत उस वक्ति का पता लगाने को कहा, जिसने ये कारनामा कर दिखाया था, वह वक्ति एक किसान था, अगले दिन वह दर्वार में हाजिर हु मालिक, मैं तो एक साधारान सा किसान हूँ, मैं ग्यान की ज़्यादा बातें नहीं जानता, मैंने तो बस वो डाल कार दी, जिस पर बैठने का बाज आदी हो चुका था, और जब वो डाल ही नहीं रही, तो वो भी अपने साती के साथ उपर उड़ने लगा, दोस्तों, हम अबिलियत को भूल जाते हैं, यदि आप भी सालों से किसी ऐसे काम में लगे हैं, जो आपके सही पोटेंशल के मताबिक नहीं है, तो एक बार जरू सोचिए, कि कहीं आपको भी उस डाल को काटने की जरूरत तो नहीं, जिस पर आप बैठे हैं, धन्यवाद दोस्तों, अग अगर ये कहानी पसंद आई, तो प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें